नमस्कार दोस्तों, हिमा HUB STATION में आपका स्वागत। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। जब भी हम ASEEL मुर्गी की अच्छी सेहत के बारे में बात करते हैं या अच्छी ग्रोथ के बारे में बात करते हैं, तब हम अच्छी प्रोटीन या विटामिन के बारे में सोचते हैं। हम मार्केट से मिलने वाली मुर्गी दाना खरीद के ASEEL मुर्गी को देते हैं, लेकिन ये हमको बहुत महंगा पड़ता है। आज हम बात करेंगे सस्ते दामों से आसानी से मिलने वाले ASEEL मुर्गी का ग्रोथ प्रमोटर के बारे में, जो पूरी तरह नेचुरल है। मुर्गी जब खुले में घूमते हैं, ज़मीन से उनको कीड़े मकोड़े मिल जाते हैं। उस कीड़े मकोड़ों को खा के मुर्गियों का ग्रोथ अच्छा होता है, लेकिन ASEEL मुर्गी को हम खुले में नहीं छोड़ पाते हैं। उनके छोटे-छोटे चूज़ों को हम खुले में नहीं छोड़ पाते हैं, इसीलिए उनको ये सारे नेचुरल कीड़े मकोड़े नहीं मिल पाते हैं, उनका ग्रोथ ठीक से नहीं हो तो नहीं हो पाता है। आप सभी को पता होगा, छोटे मछली में बहुत सारे कैल्शियम विटामिन मिलते हैं। अगर हम ASEEL मुर्गे को हफ्ते में एक दो बार ये छोटे मछली खाने के लिए देते हैं तो उनका ग्रोथ अच्छे से होता है, उनका वजन अच्छे से बढ़ता है। जो मुर्गी को कम तादाद में अंडा देते हैं या उनका कैल्शियम का शॉर्टेज होता है, वह उनको पक्षियों में कोई ग्लेज नहीं आता है, तो उनको छोटे मछली हम खुराक के साथ दे सकते हैं। दूसरा और एक नेचुरल चीज़ है सड़े हुए लकड़ी में होने वाले कीड़े, जो उनको माइट्स बोलते हैं। इन कीड़ों में बहुत सारे प्रोटीन होता है। ये ASEEL मुर्गियों का फास्ट फास्टेस्ट ग्रोथ प्रमोटर है। इससे मुर्गियों का सारे विटामिन मिनरल मिल जाते हैं। ये आप मुर्गियों को डेली दे सकते हैं, इससे उनका हेल्थ या वेल्थ ठीक रहता है। अगर आपके पास कोई सड़ा हुआ लकड़ी नहीं है तो आप कहीं भी गीला हुआ ज़मीन पर कोई भी कागज़ या बुरा कोई भी लकड़ी अंदर थोड़ा खोद के उसको अंदर डाल दे, डाल के मिट्टी डाल दीजिए। तीन चार दिन के बाद उसके कीड़े हो जाएंगे, माइट्स हो जाएंगे। उन, उस कीड़ों को लाके हम ASEEL चीज़ों को खाने के लिए दे सकते हैं। इससे उनका ग्रोथ अच्छे से होता है। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। जय जगन्नाथ।